ये बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रिंटर है। ये है label printer और इसे बच्चे अपने स्कूलिंग एक्टिविटीज़ के लिए, प्रोजेक्ट्स के लिए यूज़ कर सकते हैं। होम या Office Use के लिए भी आप ये जो label printer है इसे यूज़ कर सकते हैं। इसका उपयोग करके आप इस प्रकार के लेबल्स प्रिंट कर सकते हैं जिसे आप आसानी से किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर चिपका सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में मैं आपको इस प्रोडक्ट के बारे में अधिक जानकारी देने वाला हूं, इसलिए देखते रहिए। ये है ब्रदर ब्रांड का एक और प्रोडक्ट, ये है compact label printer PT-D210 और जो की स्पेसिफिकेशंस है वो यहाँ पर बॉक्स पर मेंशन किया हुआ है। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट है और ख़ास करके डे टू डे एक्टिविटीज़ के लिए काफ़ी काम में आ सकता है। इसे Students use कर सकते हैं, Office वर्क के लिए यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर बॉक्स पर ही कुछ एग्जाम्पल्स दिया हुआ है जिससे आपको आइडिया मिल जाएगा कि जो प्रोडक्ट है आप कहाँ पर यूज़ कर पाएंगे। तो चलिए सबसे पहले मैं इसकी unboxing कर लेता हूँ। तो जो प्रोडक्ट है उसे इस प्रकार से पैक किया हुआ है। ये लीजिए, बॉक्स को मैंने खोल दिया है और यहाँ पर है यूज़र मैनुअल जिसमें आपको इस प्रोडक्ट के बारे में जानकारी मिल जाएगी। प्लस जो मेन प्रोडक्ट है वो यहाँ पर है। वैसे काफ़ी कॉम्पैक्ट डिवाइस है, ये देखिए छोटा सा printing मशीन है और इस पर ये कीबोर्ड भी दिया हुआ है ताकि जो लेबल आप प्रिंट करना चाहते हैं उसे आप टाइप कर सकते हैं। और इसके अलावा बॉक्स में ये अडेप्टर दिया हुआ है इस डिवाइस को पावर करने के लिए और यहाँ पर ये सैम्पल टेप दिया हुआ है, ये टेप कार्ट्रिज है जिस पर बेसिकली printing होने वाला है। तो चलिए मैं इसका सेटअप कर लेता हूँ। ये है label printer और इसे आप इस प्रकार से खोल सकते हैं। ये देखिए अंदर आपको ये जो कैसेट दिया हुआ है, अब ये जो कैसेट है ये साथ में फ्री मिला हुआ है, तो इसे मैं इसमें डालने वाला हूँ। किस प्रकार से आपको डालना है यहाँ पर डायग्राम दिया हुआ है। वैसे अगर आपको और भी कैसेट्स चाहिए तो इस प्रकार के कैसेट्स अवेलेबल है। ये नाइन एम एम का है, ये सिक्स एम एम का है और ये जो फ्री मिला हुआ है ये ट्वेल्व एम एम का है। तो अलग-अलग साइजेस के कैसेट्स अवेलेबल हैं और इनका जो प्राइसिंग है ये भी वेरी होता है अकॉर्डिंगली। अब इसे यूज़ करने के लिए मैं इसमें छः ट्रिपल ए बैटरीज डालने वाला हूँ ताकि मैं इसे कहीं पर भी आसानी से ले जाऊँ, पोर्टेबिलिटी फैक्टर। वैसे बॉक्स में ये अडेप्टर दिया हुआ है, आप यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं अगर आपको जो बैटरीज है उसे यूज़ नहीं करना है तो। तो सबसे पहले मैं बैटरीज डाल देता हूँ। ये लीजिए, बैटरीज को मैंने डाल दिया है। अब मैं इसमें कैसेट डालने वाला हूँ। ये जो ट्वेल्व एम एम का laminated कैसेट है इसे मैं डालता हूँ। तो ये देखिए, आपको ये जो कैसेट है इसे इस प्रकार से डालना है, बहुत ही आसान है। और ये लीजिए, अब ये फिक्स हो गया है। तो जो टेप है यहाँ पर ऑटोमेटिकली इस एरिया में जाने वाला है, प्रिंट होके यहाँ से निकलने वाला है। इसे मैं बंद कर देता हूँ। ये लीजिए, तो यहाँ से जो टेप है ये प्रिंट होके बाहर निकलने वाला है। और मैंने इसमें बैटरी डाल दिया है, तो ये जो पावर बटन है इसे प्रेस करते हैं, प्रेस एंड होल्ड। ये देखिए, अब ये ऑन हो गया है। अब डायरेक्टली डिस्प्ले पर मैं जो भी कंटेंट मुझे प्रिंट करना है, लेबल प्रिंट करना है, उसे मैं टाइप करता हूँ। तो सबसे पहले मैं Gogi Tech टाइप करता हूँ। तो अब मैं यहाँ पर जो फॉन्ट है उसे चेंज करने की कोशिश करता हूँ। उसके लिए आपको ये जो फॉन्ट का बटन है इसे प्रेस करना है। यहाँ पर फॉन्ट के ऑप्शन मिल गया है। ये जो एरो की है इससे आप साइज़, विड्थ, स्टाइल, अलाइनमेंट और फॉन्ट ये सेलेक्ट कर सकते हैं। फॉन्ट सेलेक्ट किया, ओके। अब ये फॉन्ट आ गया है। अब देखिए बहुत सारे फॉन्ट है। ये जो बटन है लेफ्ट या राइट बटन, इसे प्रेस करके आप जो फॉन्ट के ऑप्शंस हैं उनमें ब्राउज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो फॉन्ट है कैसा दिखने वाला है। तो अगर मुझे मान लीजिए ऐसा फॉन्ट चाहिए, ओके किया मैंने, एक्सेप्ट हो गया है। लेकिन यहाँ पर मुझे वैसा आउटपुट नहीं मिलने वाला है, मतलब कि यहाँ पर सिर्फ आपको नॉर्मल टेक्स्ट दिखने वाला है, लेकिन आपने जो फॉन्ट है उसे सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद में फ्रेम या फिर लेबल, फ्रेम ये देखिए ये ऑप्शन अवेलेबल है। यहाँ पर अगेन आपको जिस प्रकार का स्टाइल चाहिए आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ये अच्छा लग रहा है, ओके। और सिंबल ये भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, आपको किस प्रकार का बेसिक सिंबल चाहिए, पिक्टोग्राफ चाहिए एक्सेट्रा। तो पिक्टोग्राफ ओके। तो ये देखिए यहाँ पर इस प्रकार का सिंबल आपको मिल सकता है। तो मैं फ़िलहाल ये सेलेक्ट करता हूँ, ओके। अब यहाँ पर भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं, ये वाला सेलेक्ट करते हैं, ओके। और अगर आपको कोई टेम्पलेट यूज़ करना है तो जो टेम्पलेट का लाइब्रेरी है वो भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं इस प्रकार से। फ़िलहाल मैं एस्केप करके बाहर आ जाता हूँ। तो मैंने जो डिज़ाइन किया था ये अब रेडी है। मैं इसे प्रिंट करने की कोशिश कर रहा हूँ। पहली बार मैं इसे प्रिंट कर रहा हूँ, तो चेक करते हैं। प्रिंट। अब ये मुझसे पूछ रहा है कि कितने कॉपीज़ प्रिंट करना है। ये जो एरो बटन है इससे आप जो ऑप्शंस है उसे चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए मुझे एक ही प्रिंट करना है, प्रिंट। अब ये प्रिंटर काम कर रहा है, यहाँ से प्रिंट होकर बाहर निकल रहा है, ये देखिए। अब एक बार ये प्रिंट होकर बाहर आ गया, ये जो बटन है इसे प्रेस करूँगा, यहाँ पर सीज़र का आइकन है, इसे प्रेस करूँगा तो ये जो लेबल है ये कट के बाहर आ गया है। अब ये जो लेबल है ये बेसिकली स्टिकर है, इसे मैं पील कर सकता हूँ और कहीं पर भी स्टिक कर सकता हूँ। क्वालिटी ऑसम लेवल की है और इस पर जो भी चीज़ प्रिंट हुआ है ये इतनी आसानी से निकलने वाला नहीं है, फेड नहीं होने वाला है। लॉन्ग रन के लिए ये काफ़ी अच्छा है, वाटरप्रूफ भी है। चलिए अब एक और ट्राई करते हैं। मैं सिर्फ जी ओ जी आई लिखता हूँ, वो भी कैप्स में, और यहाँ पर जाकर मैं जो फॉन्ट है इसे सेलेक्ट करता हूँ, ओके। और ये वाला जो फॉन्ट है, कुछ ये वाला फॉन्ट ट्राई करते हैं। ये थोड़ा सा फैंसी टाइप का फॉन्ट है, एक्सेप्टेड। बस इतना ही प्रिंट करते हैं, देखते हैं कि क्या होता है। प्रिंट ऑप्शन मैंने दे दिया है, वन कॉपी प्रिंट। अब यहाँ से प्रिंट होकर बाहर निकलने वाला है, ये देखिए उसी फॉन्ट में। और ये जो बटन है इसे प्रेस करते ही जो लेबल है ये कट जाता है और ये देखिए ऐसा प्रिंट होके आ चुका है। अब लास्ट टाइम मैंने ये जो फ्रेम है इसे यूज़ किया था तो वही सेम फ्रेम फिर से प्रिंट हो चुका है, तो आपको ये चीज़ का ध्यान देना है। ये जो लेबल है ये बेसिकली स्टिकर है, इसे मैं पील ऑफ करता हूँ मैं इसे फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पर चिपका देता हूँ। ये देखिए, काफ़ी बढ़िया तरीके से चिपक गया है। लेबलिंग के लिए ये बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है और ये जो स्टिकर है आसानी से पील ऑफ भी हो जाता है। अब ये देखिए, ये है सैम्पल जहाँ पर मैंने जो अलग-अलग लेबल्स अवेलेबल हैं उनका उपयोग करके प्रिंट किया हुआ है और मैंने ये जो ए फोर फिल्म है इसके ऊपर चिपकाया हुआ है। Six M M black and white, six M M black on yellow. अब इस प्रकार का लेबल्स भी अवेलेबल है येलो कलर का, और यहाँ पर ये ट्रांसपेरेंट या क्लियर लेबल है। ये नाइन एम एम का ब्लैक ऑन वाइट लेबल है ये वाला। ये है nine M M black on yellow, red on white, और ये है ब्लैक ऑन वाइट। यहाँ पे देखिए किस प्रकार से मैंने अलग-अलग fonts यूज़ किया हुआ है, अलग-अलग frames यूज़ किया है, सिंबल्स यूज़ किया है। तो इस प्रकार के लेबल्स आप प्रिंट कर पाएंगे और इस प्रकार का लेबल भी अवेलेबल है ब्लैक ऑन गोल्ड। तो बेसिकली गोल्ड लेबल है, इस पर आप ब्लैक printing कर सकते हैं। अगर आपको पैटर्न्स प्रिंट करना है तो उसके लिए भी यहाँ पे देखिए ऑप्शन दिया हुआ है, ये सारे पैटर्न्स अवेलेबल हैं। बच्चों का जो स्कूलिंग एक्टिविटीज़ है उसके लिए भी ये एक परफेक्ट ऑप्शन हो सकता है और होम यूज़ के लिए भी किचन में आप इसे अच्छी तरीके से यूज़ कर पाएंगे। फॉर एग्जांपल टी शुगर, इसका लेबल मैं बना सकता हूँ। तो यहाँ पर मैंने टी टाइप किया हुआ है और इसे प्रिंट करता हूँ। प्रिंट होने के बाद आपको कट करना है, यहाँ पर भी आपको मैसेज मिल जाएगा। ये देखिए प्लीज़ कट, ये हो गया कट। और ये देखिए बड़े फॉन्ट में मैंने टी प्रिंट किया हुआ है, तो टी मैं यहाँ पर चिपका देता हूँ। तो इसे मैं यहाँ पर चिपका देता हूँ, ये हो गया टी। तो इस प्रकार से किचन यूज़ के लिए भी आप ये जो लेबलिंग सिस्टम है इसे यूज़ कर सकते हैं। और ये है शुगर, तो इसे भी मैं प्रिंट करता हूँ। बहुत ही जल्दी प्रिंट हो जाता है। ये लीजिए एंड कट, फिर इसे पील ऑफ करता हूँ। वैसे आप जो लेबल का मार्जिन्स है इन्हें भी सेट कर सकते हैं। तो ये लीजिए, ये हो गया शुगर। ये लीजिए मैं एक और प्रिंट करता हूँ बेल, और ये खास करके मैं मेरा जो घर का बेल बटन है उस पर चिपकाने वाला हूँ। ये लीजिए। अब यहाँ पर मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ। ये देखिए, ये है पानी, और पानी में मैंने इसे रख दिया है। ये काफ़ी बढ़िया है, जो प्रिंट क्वालिटी है ना ये काफ़ी अच्छी है, लॉन्ग लास्टिंग है, इसे कुछ भी नहीं होने वाला है। एक तरह से laminated printing है, प्रिंट के ऊपर लैमिनेशन है। चलिए अब मैं इसे चिपका देता हूँ। तो ये लीजिए, मैंने यहाँ पे लगा दिया है। ये इतनी आसानी से पील ऑफ नहीं होने वाला है और इस पर जो टेक्स्ट है ये भी फेड नहीं होने वाला है, लॉन्ग लास्टिंग है। लेकिन इनकेस अगर मुझे इसे पील ऑफ करना है तो मैं इसे कभी भी आसानी से पील ऑफ कर सकता हूँ। ये जो बटन्स हैं इन पर ज़रा भी दाग नहीं आने वाला है। इस प्रोडक्ट का प्राइसिंग है तकरीबन नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड रुपीज़ के आसपास, और जो कार्ट्रिजेस हैं, इस प्रकार के जो कार्ट्रिज हैं, इनका कॉस्ट अलग है। अधिक जानकारी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और देखते रहिए।